हाई दोस्तों आप सभी को मेरा नमस्कार अजे इस्टार लेलबी में आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल को लाइब करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि जादा से जादा मेरा वीडियो सेयर हो सके और जो भी विद्यार्थी हैं जो भी कमप्रिशन की तैयारी कर रहे हैं या कोई भी आम नागरिक है वो भी अगर विदी के संबंद में जानकारी लेना चाहते हैं या देश की ब्योस्ता को जानना चाहते हैं कि हमारे या उसके वारे में में बताया था फिर उसके बादाया था कि समीधान की विसेस्ता क्या है और समीधान की प्रकीर्टी क्या है इसके बारे में मैंने बताया था आज का जो मेरा जो भीष्च है टापिक है आज हम लोग पहुचेंगे कि भारती öffentlich dishamiddha on the सुविधा के द्रिश्ट से तो इसको 22 भागों में पूर्व में तो 22 भाग था लेकिन वर्तमान में ये 25 भागों में इसे डिवाइट किया गया है और वर्तमान में जो अनुछेद है 464 या 65 के करीम में लंसम में गया है लेकिन मुल समिदान में 395 अनुछेद है और 12 अनुछ सुचियां हैं वर्तमान में यह चल लही है तो आज हम जानेंगे जो पहला भाग है आंगर OSP जो है चाहें civil हो चाहें civil का exam हो चाहें PCSJ का exam हो चाहें bank SSC railway कोई भी exam अगर one day exam भी होता है तो उसमें समिधान जो है जरूर समिधान से प्रशन पूछता है तो यह जो मेरा platform है जाइस इस्टार LLV में तो यह जो है PCS वाले भी इसमें जनकारी रख सकते हैं समिधान के बारे समिधान में जो पहला भाग है उसके बारे में हम जो जनकारी लेंगे कि पहला भाग किसे समंदित है तो पहला भाग जो है भारती समिधान का जो है संग और उसके राजचेत्र के बारे में बताया गया है यानि पहला भाग का जो अनुशेद है एक से ले के चार तक में उप पहले भाग के बारे में हम लोग स्पेशल यह जानने का प्रियास करेंगे कि भारत में यह जो संग है अनुछेत पहला यही करता है संग का नाम और उसके राजिछेत्र तो आप लोग जब भी आडिकल एक जब पढ़ते हैं तो वहाँ दो चीजें सामने आती है भारत अर्था इंडिया यानि दो सब्दों को आप लोग देखेंगे वहाँ पे यानि अनुछेत एक ही यह अक्सर पूछता है एक्जाम हाल में जब भी आप सिविल का एक्जाम दें या PCS का तो यह पूछता है भारत यानि आर्टिकल एक में क्या कहा गया है तो भारत अर्थात इंडिय राज्यों का संग होगा उसमें यही बाते कही गई है भारत अर्थात इंडिया जो है राज्यों का संग होगा तो हमें सबसे पहले यह जानना होगा कि यह संग बना किसे हैं तो अनुछेत एक यही बताता है कि जो हमारा 28 राज है और वरतमान में आठकेंदर सासित यानि यह अनुछे देख में कितनी बार इन सब्दों का प्रियोग किया गया है यह एक्जाम में अक्सर पूछता है PCSJ का हो चाहे आईयस का हो चाहे बैंक हो SSC हो सब्दों किसे है यानि भारत का प्रियोग कितनी बार किया गया है यानि जब हम यह जानते है कि जब दो बार इसका प्रियोग कर दिया गया है तो एक बार इंग्लिस में किया गया है, एक बार हिंदी में किया गया है, और दूसरी बार इंग्लिस में किया गया है, यानि भारत को भी दर्सारा है और इंडिया को भी दर्सारा है, तो हमें यह जानना होगा कि आखिर में भारत को क्यों तब डीनोट कर रहा है, तो वहां हम को यह जानना होगा कि जो भारत सब्द का जो परियोग किया गया है जब भारत की हम संस्कृतियों की बात करते हैं तो इसलिए हम वहां पे भारत सब्द का परियोग किया है और भारत को संबोधित करते हैं जब हम राजनेग संबंदों को अस्थापित करते हैं अंतरास्टी अ आटिकल एक में यह बोलता है भारत अथाट इंडिया राजयों का संघ होगा यह कहां लिखा गया है तो आटिकल में MCQ में आता है तो एक प्याप्लोट्रीक लगाईए गाँ भारत को कितनी बार संबोधित किया गे एक बार, दो बार या तीन बार, तो यानि भारत एक बार कहा है, एक बार इंडिया सब्थ का परियोग किया है, अब आते हैं दूसरा आर्टिकल ये बताता है कि नए राज्यों का प्रवेस और या अस्थापना, यानि ये भी MCQ में पूछता है कि अनुशेदों में क्या बात के में ही हिस्से में, जिसा भी बंगला देश में जो आप देखे होंगे संसोदन हुआ था, कुछ गाओं बंगला देश से इंडिया को भी मिला था, तो उसको भारत यानि नए राज्यों में उसका यानि भारत में उससे क्या किया गया था, सामिल किया गया था, और उसकी च किसी नए राजी का निर्माड करना हो या वर्तमान राजी की सीमा जो है उसको बढ़ाना है या कमी करना है ऐसी इस्तिती में किन अनुषेद में इसका वड़न किया गया है तो अनुषेद तीन में वड़न किया गया है यानि किसी नए राजी के नाम में भी परिवर्तन करना ह तो उसके समयंद में अनुछेद कौन सा है तो अनुछेद तीन है और यह सकती किसे को मिला है यह कौन कर सकता है तो यह आपका करेगा संसद यानि यही कोश्चन मनाता है यह कौन करेगा तो आपका संसत यानि दो कोश्चन हो गया यानि एक तो नए राजो की अस्थापना कौन करेगा तो संसत हो गया किस अनुछेद में कहा गया है कि नए राजों की अस्थापना और निर्माड हो सकता है अनुछेद 3 में बताये गया है चौथा आर्टिकल ये बताता है कि पहली अनुसुची और चौथी अनुसुची यानि पहली अनुसुची और चौथी अनुसुची के बारे में जो बताया गया है तो पहली अनुसुची जो है बताया गया संग मतलब कितने राज ये भारत में सामिल है उसके बारे में उपवंद किया गया और चौथी जो है सीटों के आवंटन से संबंदित है यानि अनुछेद 2 और अनुछेद 3 यानि किसी नए राजी की जब अस्थापना कर दिया जाता है ऐसी इस्तिती में संसद को जो है क्या होता है सीटे अबंटित करनी होती है बिधान सवा में भी और राज सवा में भी लोग सवा में सीटे अबंटित करती है उसका प्रतिनेद करने के लिए संसद को ये पावर है कि वो संसोधन करके पहली अनुसुची में और अनुसुची चोथी के अनुसार जो है अनुपूरक के रूप में या अनुसंगी के या परेडामी के रूप में उसमें वो संसोधन कर सकती है किसके किसके लिए कानून बना यानि लोक सभा और राजी सभा दूसरी चीदे बिधान सभा में सीटू के आबंटन के संबंध में ये बताया गया है कि संसद को ये पावर है उसके संबंध में वो विधी बना सकती है अनुछे दो और अनुछे तीन करें यानि ये अनुछे दो और तीन के ता जो विधी बन पावर है कि वह विधी बनाके पहली अनुसूची में संसोतन कर सकती है किसे के तहद तो अनुछे 2 और 3 के तहद बिधी बनाकर वह ऐसा कर सकती है सिटों के अबंटन के समबंध में और इसी इक साथ यहां पर यह बिंद वह अब समाप्त हो रहा है लेकिन हम लोग जो है कल जो पेज है उसको भी फालो करें कि अब कंटेंट हम आपको एक बहतर देंगे बहतर प्लेटफार्म सावित करेंगे और इसी साथ अपनी बात को यहीं पर समात करता हूं बहुत-बहुत धन्यवाल